नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल sparsh classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं assessment for learning. ये आपका B.Ed 2nd year का पेपर है, तो इसी पेपर के बारे में हम बात करेंगे। इसमें कुछ important long answer type questions के बारे में भी देखेंगे, साथ ही साथ कुछ शॉर्ट टॉपिक्स में जो कि क्वेश्चंस आपके आ जाते हैं उन टॉपिक के बारे में बात करेंगे, न्यूमेरिकल पोर्शन के बारे में बात करेंगे। तो इन शॉर्ट इस वीडियो में आप overall long answer type question और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दोनों के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस किस टाइप से पूछे जा सकते हैं उनके बारे में ही बात करेंगे। तो इस वीडियो से अगर मैं आपको कहूँ तो 90% आपको इसी में से ही एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, यही क्वेश्चन आपके इसी में से ही आपको मिल जाएंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। अ, दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं, अभी तक के जो भी एग्ज़ाम आए हैं वो सभी मेरे Marathon classes से या जो इम्पोर्टेंट क्लास वीडियोस है उसमें से आपका काफ़ी कुछ देखने को मिला है। मैंने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की आपको वीडियो बनाई थी और Marathon classes में आपको कहा था कि लॉन्ग और शॉर्ट दोनों ही टाइप के आंसर टाइप क्वेश्चंस इसमें से आपको 90% मिलेंगे, जो कि सही हुआ। 90% क्वेश्चन जो है उन्हीं में से ही मिल रहे हैं, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस को छोड़कर, because very short questions की मैंने प्रिपरेशन अभी नहीं कराई थी। तो इसी तरीके से assessment for learning में भी मैं आपको कुछ टॉपिक्स आपको बताऊंगी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के लिए भी और लॉन्ग आंसर भी टाइप क्वेश्चन को भी मैं बताऊंगी, जिनमें से आपको सारे कुछ देखने को मिल जाएगा। बहुत ही लिमिटेड आपको इसमें क्वेश्चंस जो है आपको देखने को मिलेंगे। देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। पहला टॉपिक आपका मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन का आता है। इसमें से आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका what do you mean by measurement and evaluation, मापन और मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं। Explain the difference between measurement and evaluation, मापन मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं, मापन और मूल्यांकन के बीच क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है। इसी तरीके से जो मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन है इसमें से क्वेश्चन तो ज़रूर आएगा, लेकिन क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से आ सकता है। जैसे सेकंड क्वेश्चन क्या बनता है आपका, define the educational measurements briefly, शैक्षिक मापन को संक्षेप में बताइए। Describe the difference between measurement and evaluation, how evaluation is useful for a teacher. देखिए क्वेश्चन यहाँ पर घुमा फिरा कर दे दिया है, लेकिन आपका आंसर वही होना है। इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले एजुकेशनल मेजरमेंट के बारे में बताना है। अब आपको पता होना चाहिए मेजरमेंट अलग चीज़ है और एजुकेशनल मेजरमेंट अलग चीज़ है, क्या डिफरेंस है दोनों में। देखिए मेजरमेंट एक जनरलाइज बात करते हैं, वो हम किसी भी फील्ड में मेजर कर सकते हैं। एक बच्चे की लेंथ और, अ, हाइट और वेट मेज़र कर रहे हैं या किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ वेट मेज़र कर रहे हैं, तो किसी भी फील्ड में हम मेज़र कर सकते हैं। तो मेज़रमेंट की जब आप ब्रीफ में जब मेजरमेंट को एक्सप्लेन करेंगे तो आप एक जनरलाइज टर्म में लेकर चलेंगे। लेकिन जब एजुकेशन मेजरमेंट की बात आती है, यानी कि शैक्षिक मूल्यांकन की या शैक्षिक मापन की बात आती है, तो वहाँ पर हम स्पेशली एजुकेशन के फील्ड में हम मेजरमेंट का क्या यूज़ करते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं। नोट्स में अगर आप देखेंगे, मेरे लेक्चर वीडियोस में देखेंगे तो दोनों को मैंने अलग से डिस्क्राइब किया हुआ है। तो जब इस तरीके से क्वेश्चन आता है तब आपको क्या करना है, पहले आपको चार से पाँच पेज में मेजरमेंट क्या होता है जनरलाइज फॉर्म में उसकी डेफिनेशन देनी है। उसके बाद एजुकेशनल मेजरमेंट आप हेडिंग डालकर एजुकेशनल मेजरमेंट क्या होता है वो आप बताएंगे, ठीक है। और उसके बाद difference between measurement and evaluation कर देंगे और लास्ट में टीचर्स के लिए क्यों यूज़फुल होता है, मतलब टीचर्स के लिए क्यों ज़रूरी है मेजरमेंट करना, वो आप यहाँ पर पॉइंट कुछ लिख देंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है, what is the concept of educational assessment, शैक्षिक मूल्यांकन की क्या अवधारणा है। यहाँ पर आप असेसमेंट, यहाँ पर आप आकलन कर लीजिएगा मूल्यांकन की बजाय, क्योंकि असेसमेंट को आप हिंदी में आकलन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आकलन कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि एजुकेशनल असेसमेंट क्या होता है और इसके साथ ही साथ बताना है हमें फॉर्मेटिव एंड समेटिव इवैल्यूएशन क्या होता है, इसके बारे में क्या डिफरेंस होता है, ये हमें बताना है आपको। ये मैंने वीडियोस में बनाए हुए हैं, complete videos, topic wise videos जो है मैंने इसकी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, साथ साथ Marathon classes भी बनाई हुई है, वो आपको सारी कंप्लीट जो सारे के सारे लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएंगे, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। सारे जो pdf नोट्स हैं, topic wise जो pdf नोट्स हैं वो उनके भी लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। अगर आप कंबाइंड नोट्स चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर आपको कॉन्टैक्ट करना होगा, उसके लिए आपको पे करना होगा। बाकी topic wise आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं एक बात और आप सभी को बताना चाहती हूँ कि ये पेपर ऐसा है, आप सभी जानते हैं कि इस ईयर आपके इस पेपर में से कुछ पोर्शन हटा दिया गया है, कुछ सिलेबस कम कर दिया गया है। ये आप सब जानते हैं, इसके बारे में मैंने डिटेल से वीडियो बनाई हुई है कि क्या-क्या सिलेबस आपका कम कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर आपको बात याद रखनी है कि जो ये पेपर कम किया है ये केवल और केवल ट्वेंटी, ट्वेंटी बैच के लिए किया गया है, ठीक है। मतलब जो इसी साल बच्चे सेकंड ईयर में आए थे उनके लिए किया गया है। अगर कोई ट्वेंटी नाइनटीन का बैच का बच्चा है वो एक्स पेपर दे रहा है या बैक पेपर दे रहा है या इम्प्रूवमेंट पेपर दे रहे हैं तो उनके लिए वो प्रीवियस जो सिलेबस है उसी अकॉर्डिंग आएगा। फॉर एग्जांपल एनपीसी का जो आपका टॉपिक था नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व, वो आपका इस साल हटा दिया गया है, लेकिन इस साल के जो बैक पेपर के बच्चे हैं, एक्स पेपर के बच्चे हैं, इम्प्रूवमेंट पेपर के बच्चे हैं, उनका आपका 2019 में जो सिलेबस था वो उसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है पेपर पैटर्न रहेगा। तो एनपीसी या जो भी टॉपिक कम हुए हैं वो केवल और केवल रेगुलर बच्चों के लिए हुए हैं, बैक पेपर, एक्स पेपर या इम्प्रूवमेंट पेपर वाले बच्चों के लिए ये सिलेबस कम नहीं हुआ है, आप अपने प्रीवियस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही तैयारी करेंगे। ये बात आप बिल्कुल क्लियरली ध्यान से समझकर और तैयार कर कर ही चलेंगे, ठीक है। अ, इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है, मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है construct an achievement test of your subject. देखिए जहाँ अचीवमेंट टेस्ट की बात आ जाए तो जो मैंने वीडियो बनाई हुई है उसमें जो बताया है वही आपको लिखना है, ठीक है। कम और कुछ कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं, वही सब चीज़ आपको लिख देनी है। अचीवमेंट टेस्ट से आपका क्वेश्चन ज़रूर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है what do you mean by qualitative and quantitative tools. मैंने वीडियो बनाई हुई है, अ, गुणात्मक मात्रात्मक, अ, टूल्स के साधन के बारे में आप क्या जानते हैं, explain the validity in details, ठीक है। ये आपका वैलिडिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आपका क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। अ, शॉर्ट में भी बन सकता है लेकिन लॉन्ग में भी आपका इसका में से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा। ये आपके आपने देखा होगा ये चार पांच टॉपिक होते हैं, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, नॉर्म्स। उनमें से तीन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी एंड ऑब्जेक्टिविटी। तीनों में से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ज़रूर से ज़रूर, मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपके, ठीक है। इन तीनों टॉपिक को बिल्कुल अच्छी तरीके से डिटेल में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप जो है इनका तैयार करके चलेंगे। इनके जो फॉर्मूले हैं उनको आप अच्छी तरीके से याद करके जाएंगे। इनमें से आपका एक क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। नेक्स्ट चलते हैं, what do you understand by data. Data से आप क्या समझते हैं, इसका टाइप क्या है। Explain the meaning of mean, median and mode. Mean, median and mode का मतलब क्या है। देखिए यहाँ पर आपका बात आ जाता है जब मीन, मीडियन, मोड है, इनमें से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर आएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा, ठीक है, मीन, मीडियन, मोड से रिलेटेड। लेकिन क्वेश्चन किस तरीके से बनता है, अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाए कि what do you mean by mean, कि आप मीन से क्या समझते हैं, इसके बारे में एक्सप्लेन कीजिए, तब आपको मीन के बारे में कंप्लीट डिटेल से बताना है, मीन क्या है, उसके क्या क्या फॉर्मूले हैं, और एक दो एग्जांपल आप अपनी तरफ से डाटा लेकर एक दो एग्जांपल भी ले देंगे। लेकिन जब क्वेश्चन ये आ रहा है कि सबसे पहले आप डाटा को एक्सप्लेन करेंगे, थोड़ा सा उसके टाइप्स को एक्सप्लेन करेंगे, उसके बाद मीन, मीडियन, मोड तीनों चीज़ को एक्सप्लेन करना है। अब यहाँ पर ना ही तो आपको एग्जाम्पल देने हैं, ना ही आपको कोई टेबल बनाकर देनी है, यहाँ पर आपको इन तीनों के को एक्सप्लेन करना है, इसलिए इन तो, तीनों की आप डेफिनेशन देंगे, इन तीनों के आप फॉर्मूले लिखेंगे, तो वो उतना आपका काफ़ी रहेगा, ठीक है। अब इनके बारे में आपको एग्जाम्पल देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आंसर बहुत ज़्यादा लॉन्ग बन जाएगा, और मैं हमेशा से कहती हूँ लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपका चार से पाँच पेज का काफ़ी रहता है, इससे ज़्यादा आप लिखिएगा मत। और बिल्कुल ये आप लेकर चलिएगा कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो होता है वो केवल और केवल थर्टी मिनट्स में आपको कंप्लीट करना है, with in thirty minutes, thirty minutes से एक मिनट भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोशिश तो ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लेकर चलिए, लेकिन मैक्सिमम आपको थर्टी मिनट्स जो है एक लॉन्ग आंसर को देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है, वरना आपका जो एग्ज़ाम होता है वो छूट जाता है या, अ, उसमें कमी रह जाती है, इसलिए ये बात ध्यान रखेंगे। तो ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, जितना कि चाहिए है उतना ही आप लिखेंगे, जितना कि सफिशेंट हो।
ज़्यादा लिखने के चक्कर में आप आगे के क्वेश्चंस जो हैं वो छोड़ देते हैं, आपको एक ही क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लग जाता है। ऐसा वर्क एजुकेशन के पेपर में बहुत सारे बच्चों के साथ हुआ है, उन सभी के रिव्यूज़ मैंने देखे हैं, इसीलिए मैं आपको ये बात बता रही हूँ। ठीक है, तो जब अगर इंडिविजुअली कोई चीज़ पूछी जाए तब आपको पूरा कंप्लीट एक्सप्लेन करना है एग्जाम्पल के साथ, लेकिन जब सारी चीज़ें एक साथ पूछी जा रही है तब आप सबके बारे में बताएंगे, इनकी डेफिनेशन बताकर, इनके फॉर्मूले बताकर, इनकी जो मेरिट्स डिमेरिट्स है वो आप लिख सकते हैं according to your page. Next आता है describe the measures of central tendency with example. देखिए यही आपका जो मैं क्वेश्चन बता रही थी ये बन गया। इसमें आप सेंट्रल टेंडेंसी क्या होती है उसका चार्ट बनाकर तीनों को शो कर देंगे, तीनों के बारे में बताएंगे, डेफिनेशन लिखेंगे, उनके फॉर्मूले लिखेंगे और उनके बारे में एक एक एग्जाम्पल दे देंगे। अब एग्जाम्पल कैसे देना है, देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल क्या करेंगे, आप कोई भी अपनी तरफ से छोटे से छोटा डाटा ले लीजिएगा जिसमें कि क्या हो आपको कैलकुलेशन ना करनी पड़े, कम से कम कैलकुलेशन करनी पड़े। इस तरह का आप छोटा सा कोई भी रैंडमली डाटा ले लीजिएगा और उसको एग्जाम्पल में देकर दिखा दीजिएगा। ज़्यादा बड़ा डाटा आप लेंगे तो उसमें आपको ही प्रॉब्लम होगा, तो इसलिए छोटा सा छोटा ईजी से ईजी एग्जाम्पल आप लेकर दिखा दीजिएगा। कोशिश कीजिएगा अनक्लासिफाइड डाटा का ही आप एग्जाम्पल दिखा दें तो वो सबसे ईजी रहेगा आपका। क्लासिफाइड में थोड़ा सा जो कैलकुलेशन होती है वो ज़्यादा होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is the constructivism paradigm, what are the difference between assessment for learning and assessment of learning. तो ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये पूछ लिया जाता है। और कई बार जो ये डिफरेंस होता है ना assessment for learning, assessment of learning, ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट में भी आ जाता है, तो आप ध्यान से देखकर चलिएगा। तो ये तो नो, नाइन क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट में भी इनमें से कुछ बन सकते हैं, लेकिन ये लॉन्ग आंसर टाइप के लिए स्पेशली जो है इंपॉर्टेंट होते हैं। अब इसके बाद कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनसे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आ जाता है। जैसे मेजरमेंट क्या होता है, मेजरमेंट को ब्रीफ में डिस्कस कीजिए। इवेल्युएशन से आप क्या समझते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है, समेटिव असेसमेंट क्या होता है, या इन दोनों में डिफरेंस पूछ लिया जाता है। सिमिलरली इन दोनों में डिफरेंस आ सकता है। इसी तरीके से assessment for learning, assessment of learning, इन दोनों में डिफरेंस आ सकता है। ठीक है, डेफिनेशन भी आ सकती है, डिफरेंस भी आ सकता है। इसके बाद कंप्रहेंशन एंड कंटिन्यूअस इवेल्युएशन, ठीक है, सी सी ई, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम सी सी ई सी भी कहते हैं। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद इवेल्युएशन, ये आपका डबल आ गया है तो इसको यहाँ से कट कर दीजिएगा। इसके बाद सी बी सी एस क्या होता है और सी जी पी ए, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसकी आप, अ, फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, क्योंकि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में क-, कई बार इनकी फुल फॉर्म ही पूछी जाती है कि सी बी सी एस को क्या कहते हैं और सी जी पी ए को क्या कहते हैं। तो वेरी शॉर्ट में जब आपसे पूछा जाए कि फुल फॉर्म क्या है, तब आप केवल नाम लिखकर फुल फॉर्म लिखकर छोड़ दीजिएगा, और जब आपसे पूछा जाए कि सी बी सी एस से क्या समझते हैं, तब आपको वो चार पाँच लाइन में एक्सप्लेन करना होगा। ये तो बात हुई जब वेरी शॉर्ट में है, लेकिन जब शॉर्ट में है तब तो आपको पूरा एक्सप्लेन करना ही है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग।
ये ठीक है। इसके बाद नॉर्म्स क्या होता है, ठीक है, ये भी आपका शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता नहीं है, लेकिन चांसेस हो जाते हैं कि कभी-कभी पूछ लिया जाता है कुछ और क्वेश्चन ऐड करके, तो इस टॉपिक को तो आप ज़रूर करेंगे। शॉर्ट के लिए ज़्यादातर इंपॉर्टेंट होता है। रैंक क्या होती है, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। परसेंटाइल क्या होती है, क्वार्टाइल डेविएशन क्या होता है, इन तीनों में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इनके बारे में डेफिनेशन याद करनी है, ठीक है, इनके मेरिट्स डीमेरिट्स जो होते हैं, एप्लीकेशंस जो होते हैं वो याद कर लीजिएगा, इनके फॉर्मूले याद कर लीजिएगा। और रही बात एग्जाम्पल की, आप कोई भी छोटे से छोटा डाटा अपनी आपसे लेकर एग्जाम्पल लिख सकते हैं, उससे आपका जो आंसर है वो अफेक्टिव भी होगा और लॉन्ग भी हो जाएगा। इसके बाद न्यूमेरिकल पोर्शन की बात करते हैं। वैसे तो न्यूमेरिकल पोर्शन के एक आधा क्वेश्चन आता है कभी-कभी और ज़्यादातर नहीं आता है, ठीक है, लेकिन फिर भी हम तैयारी पूरी कर कर चलेंगे कि अगर आ जाए तो हम कर सकें। तो उसमें आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है किसी भी क्वेश्चन में, सिर्फ और सिर्फ मेन मेन क्वेश्चन आपको करने हैं। सबसे पहला तो मीन, मीडियन एंड मोड को फाइंड आउट करने के लिए आपको डाटा दिया जाएगा कोई भी, ठीक है, और उसका बोला जा सकता है कि इसका मीन फाइंड आउट कीजिए या इसका मीडियन निकालिए या इसका मोड निकालिए। अब इसमें जो डाटा होगा वो आपका ईजी ही आएगा, ज़्यादा हार्ड या ज़्यादा कॉम्प्लेक्स डाटा आपको नहीं दिया जाएगा, ईजी डाटा आपको दिया जाएगा। तो इसलिए आप ज़्यादा टेंशन की मत लीजिएगा। बस आपको यहाँ पर ज़रूरत है कि फॉर्मूले आपको सारे याद होने चाहिए और उन फॉर्मूलों को कैसे अप्लाई किया जाना है वो आपको पता होना चाहिए। इसके बाद ड्रॉ फ्रीक्वेंसी हिस्टोग्राम, पॉलीगन या कर्व, जो आपके हिस्टोग्राम, पॉलीगन और कर्व होते हैं, इनको ड्रॉ करने के लिए भी आपका पूछा जा सकता है कि आपको कोई डाटा दे दिया जाए और कहा जाए कि इस डाटा से आप फ्रीक्वेंसी हिस्टोग्राम बनाइए या फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनाइए। और कई बार जब वेरी शॉर्ट में आना होता है तब आपको ये ग्राफ दे दिया जाता है और उन ग्राफ से कोई क्वेश्चन रिलेट करके पूछ लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ तो ग्राफ दे दिया और ग्राफ से रिलेटेड नीचे क्वेश्चन पूछ लिया कि ऊपर दिए गए ग्राफ में किस सन में सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है, तो वो ग्राफ में आप ऑब्जर्व करके इसमें लिख देंगे। और इसके बाद परसेंटाइल को फाइंड आउट करने का क्वेश्चन आपका आ जाता है अक्सर, तो ये आप ज़रूर ध्यान से रखिएगा, ठीक है। इसके बाद फॉर्मूले आपको परसेंटाइल के, रैंक के, क्वार्टाइल डेविएशन के और स्टैंडर्ड डेविएशन के फॉर्मूले आपको सबके याद करने हैं, क्योंकि फॉर्मूले आपके किसी भी क्वेश्चन के या किसी भी टॉपिक के फॉर्मूले ज़रूर पूछे जा सकते हैं, इसलिए फॉर्मूले आपको सबके याद करने हैं। न्यूमेरिकल पोर्शन में आपके अधिकतर यही आते हैं, तो इनमें से आपको ज़्यादातर 80-90% जो है एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। एक बात और, जो स्टूडेंट्स बैक पेपर दे रहे हैं, प्रीवियस पेपर दे रहे हैं और इम्प्रूवमेंट पेपर दे रहे हैं, उनके लिए मैं बता दूं एनपीसी टॉपिक जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एनपीसी के टॉपिक को आप ज़रूर करेंगे। लॉन्ग, शॉर्ट, वेरी शॉर्ट तीनों क्वेश्चन में, तीनों सेक्शन में जो है एनपीसी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन आता है। एनपीसी भी आपके प्लेलिस्ट में अपलोडेड है, उसमें से आप देख सकते हैं। लेकिन जो Marathon क्लास है, Marathon classes जो है वो लेटेस्ट जो 2020 बैच है उन्हीं के अकॉर्डिंग वो बनाई गई है, इसलिए उसमें एनपीसी आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जो बैक पेपर वाले बच्चे हैं वो एनपीसी को भी प्रिपेयर करके जाएंगे, ये बात आप यहाँ पर ही ध्यान से रखिएगा।
तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको अभी तक की जो भी वीडियोस हैं उनसे यूज़फुल मिल रहा हो, उनसे आपको एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिल रहा हो, आपको लग रहा हो कि हाँ ये सभी वीडियोस आपके लिए बेनिफिट है, तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ। आप अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और इसी तरह के और वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आने वाली वीडियो में। आज के लिए धन्यवाद।